अभी हाल ही में हमारे देश के राष्ट्रपति ने हैदराबाद में अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती के समापन समारोह में भाग लिया है और इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। अल्लूरी सीताराम राजू का 125वां समारोह महान स्वतंत्रता सेनानी की जयंती का एक वर्ष तक चलने वाला उत्सव था और इस समारोह का शुभारंभ 4 जुलाई 2022 को प्रधानमंत्री द्वारा किया गया था। कुछ और पिक्चर आप लोग देख लीजिए, उसके बाद हम लोग अल्लूरी सीताराम राजू के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। तो आप देखेंगे अल्लूरी सीताराम राजू एक भारतीय क्रांतिकारी थे और जिन्होंने भारत में ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। जो आप लोग आज़ादी देख रहे हैं ना, इतनी आसानी से नहीं मिली। याद रखिए, हमारे बहुत सारे सारे महापुरुषों ने, बलिदानियों ने अपनी जान देनी पड़ी। उन्होंने वर्तमान आंध्र प्रदेश के पूर्वी घाट क्षेत्र में गुरिल्ला अभियान में मोर्चा संभाला और ब्रिटिश सरकार के दमनकारी वन कानूनों तथा नीतियों के खिलाफ जनजातीय लोगों को एकजुट किया। और आंध्र प्रदेश को अगर आप लोग देखें तो ये आंध्र प्रदेश है, अमरावती इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य है आंध्र प्रदेश। इसकी सीमा उड़ीसा, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु से लगती है। आप देखेंगे कि विधानसभा में यहाँ 175 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 25 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। एक लाख बासठ हजार नौ सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर में आपका आंध्र प्रदेश फैला हुआ है। तो यहीं से इनका संबंध था। उनकी आप देखेंगे कि उनकी बहादुरी और बलिदान के कारण स्थानीय लोगों द्वारा उन्हें वन नायक अथवा मान्यम बिरुडु विरीडु के नाम से जाना जाता है। और आप देखेंगे इनका जन्म 4 जुलाई अठारह सौ सत्तानवे अथवा अठारह सौ अंठानवे को आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम जिले के पंडरंगी गांव में हुआ था। इनकी जन्म की आप देखते हैं कि साल को लेकर कंफ्यूजन है, कोई कहता है अठारह सौ सत्तानवे, कोई अठारह सौ अंठानवे। वह एक तेलुगु भाषी क्षत्रिय परिवार से थे और वर्ष 1922 से 1924 का रंपा विद्रोह, मान्यम विद्रोह। अल्लूरी सीताराम राजू ने महात्मा गांधी के नेतृत्व में हुए असहयोग आंदोलन में भाग लिया था और उन्होंने कहा कि ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा पूर्वी घाट क्षेत्र में जनजातीय लोगों के शोषण किया जा रहा था। और आप देखिए अंग्रेजों ने हर वर्ग का, हर जाति का, हर धर्म के लोगों का शोषण किया। बस आप देखिए उनका शोषण करने का तरीका अलग था, लेकिन शोषित हर कोई हो रहा था। आदिवासी लोग पोडू या फिर झूम स्थानांतरण कृषि करते थे और जिसमें कृषि के लिए वन भूमि के कुछ हिस्से को साफ किया जाता था तथा कुछ वर्षों के बाद दूसरे क्षेत्र में पलायन करना शामिल था। यह उनकी पारंपरिक और टिकाऊ जीवन शैली थी जो उनकी खाद्य सुरक्षा एवं सांस्कृतिक पहचान भी सुनिश्चित करती थी। जैसे आप देखिए एक जगह के वन को काट के उसे साफ करके वहां खेती करना, फिर उसकी उपजाऊ क्षमता घट जाए तो उसे छोड़कर दूसरी जगह जाके आप देखिए वनों को साफ करना और फिर वहां खेती करने को स्थानांतरण कृषि भी कहते हैं, इसे झूम कृषि भी कहते हैं। ठीक है, अठारह सौ बयासी के मद्रास वन अधिनियम ने जनजातीय लोगों के आंदोलन पर आंदोलन पर प्रतिबंध लगा दिया। इसके अतिरिक्त लघु वनोपज के संग्रह पर भी प्रतिबंध लगा दिया और जिससे उन्हें वन विभाग या फिर ठेकेदारों के लिए कम मजदूरी पर काम करने हेतु मजबूर होना पड़ा था। अल्लूरी सीताराम राजू ने एक गुरिल्ला सेना बनाई तथा ब्रिटिश पुलिस स्टेशनों और चौकियों पर आक्रमण करने के लिए गुरिल्ला युद्ध पद्धति का पद्धति का उपयोग किया था। गुरिल्ला युद्ध अनियमित युद्ध का एक रूप है जिसमें लड़ाकों के छोटे समूह बड़ी और कम गतिशील पारंपरिक सेना से लड़ने के लिए घात, तोड़फोड़, छापे, छद्म युद्ध, मारना और भागना रणनीति सहित सैन्य रणनीतियों का उपयोग करते हैं। उनका लक्ष्य आदिवासी लोगों को आजाद कराना और अंग्रेजों को पूर्वी घाट से बाहर निकालना था इनका। और इनकी अगर हम लोग मृत्यु की बात करें तो आप देखिए 7 मई 1924 को कोयूर गांव में ब्रिटिश सेना ने अल्लूरी सीताराम राजू को पकड़ लिया और मार डाला, जो रंपा विद्रोह के अंत का प्रतीक था। अल्लूरी सीताराम राजू का जीवन जाति और वर्ग के आधार पर भेदभाव किए बिना समाज की एकता का उदाहरण है। 1986 में भारत सरकार द्वारा एक टिकट, डाक टिकट भी जारी किया गया जिस पर अल्लूरी सीताराम राजू की तस्वीर है। अल्लूरी सीताराम राजू नामक जीवनी पर आधारित फिल्म वर्ष 1974 में रिलीज हुई थी। इनके आप देखते हैं कि इनकी जीवनी पर आधारित मूवी भी आई हुई थी। कब? 1974 की बात है। तो ये आप देख सकते हैं कि छोटी सी जानकारी किसके बारे में है, अल्लूरी सीताराम राजू के बारे में। इनकी Biography भी आप लोग कह सकते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब आप लोग याद रखिए इस, इस तरह के टॉपिक से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते रहते हैं। क्या किए जाते रहते हैं? पूछे जाते रहते हैं। ठीक है, और किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। देखिए टिकट आप लोगों को दिखाई दे रहा है अल्लूरी सीताराम राजू के की तस्वीर।